नमस्कार दोस्तों आज हम आपको अपने इस वीडियो में मेथी दाने का पाउडर बनाने के तरीके और औशदिय गुन और फाइदे के बारे में बताएंगे तो सबसे पहले जानते हैं इसके औशदिय गुनों के बारे में मेथी दाने का उपयोग तो हर किसी के घर में होता ही है मेथी दाने की तासीर गर्म होती है इसका ज्यादा प्रयोग नुकसान दे हो सकता है मेथी दाने का ज्यादा सेवन करने से बचे वरना पेट खराब हो जाएगा इसलिए मेथी दाने का उपयोग करने से पहले हमें इसे गर्म करके करना चाहिए या रात को सोते समय इसे पानी में भिगो कर रख दे सुबह उटकर खाली पेट सेवन करें इसके सेवन से शरीर में अंगिनत फायदे होते है तीस साल की उम्र होने के बाद हमारे शरीर में कई तरह के रोग होने लगते हैं जैसे बाल का सफेद होना, शरीर का कमजोर होना, शुगर की समस्या, शरीर में खूम की कमी, हड्डियों का कमजोर होना, पाचंतंतर का कमजोर ह हाथ पेर और जोडों में दर्द, कैंसर आदी समस्या घिरने लगती है। अगर हम मेंथी का सेवन रोज करें तो इन सभी समस्याओं से बच सकते हैं। क्योंकि मेथी के दानों में विभिन प्रकार के पोशक तत्व मौजूद होते हैं जैसे उर्जा, काबोहाइडरेट, प्रोटीन, फैट, कॉलेस्ट्रॉल, डाइटरी फाइबर जो हमें इन सभी रोगों से बचाने का कार्य करते हैं। मेथी दाने का पाउडर बनाने का तरीका मेथी के दानों को तवाया कड़ाई में डाल कर हल्की आंच पर पकने के लिए रख दें। इसे चम्मच की मदद से चलाते रहे, जब मेथी दाने का रंग हल्का सा लाल रंग का दिखने लगे तो इसे दुसरे बरतन में पल्टी कर दे और इसे ठंडा होने दें। फिर इसे कुट पीस कर इसका पाउडर तैयार कर लें। अब आप इसका सेवन कर सकते हैं। मेथी दाने के हैरान करने वाले फायदे। मेथी के बीज लीवर को शराब के सेवन से होने वाली क्षती से हमारी रक्षा करते हैं। अत्यदिक शराब का सेवन लिवर को नुकसान पहुँचता है। मेथी के बीज में मौजूद पॉलिफेनोलिक योगिक लिवर की क्षती को कम करते हैं और अलकोहल के दुश प्रभाव से बचाने में मदद करते हैं। मेथी के बीज में कुछ ऐसे पोशक तत्व मौजूद है जो वजन घटाने के लिए भी लाबकारी है। मेथी के बीज कॉलेस्ट्रॉल और लिपिट्स तर को भी नयंत्रीरत रखते हैं। मेथी में तवचा के लिए बहुत अधिक लाबकारी है। इसकी एंटी ऑक्सिडेंट गुनवत्ता तवचा को फ्री रेडिकल क्षती से बचाती है और तवचा पर आने वाले बुरापे के लक्षनों से छुट कारा दिलाती है। जुरियों के अलावा, मेथी अपने एंटी इंफ्लेमेटरी गुनों की वजह से सुजन, खाफ, फोडे, जली हुई तवचा को ठीत करने में भी उप्योगी है। मेथी का सेवन बालों को मजबूत करने में सहायक है और उनका तूटना भी कम करते हैं। साथ ही मेथी के बीज रुसी को कम करते हैं। डैंडरफ आमतोर पर सिर्की सुखी तवचाया फंगल संक, रमन का कारण होता है। मेथी के उप्योग से रुसी को कम करने में मदद मिलती है। इसके साथ ही मेथी के बीज बालों के रंग को भी बनाए रखते हैं। शिशुओं को स्तन्पान कराने वाली महिलाओं के लिए मेथी के बीजों का सेवन करना फाइदेमंद माना जाता है। इसमें फाइटोस्ट्रोजेन होता है जो स्तन्पान कराने वाली माताओं में दूर धुत्पा, दन को बढ़ाता है। दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आएं तो हमारे इस चैनल को लाल रंग के बटन पर क्लिक करके हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें.